हेलो दोस्तों रासा कीचन में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आप लोगों के लिए बना रही हूँ बहुत ही निट्रिस्यस आलू सोया बीन की सबजी बहुत ही जल्दी बनेगी और बहुत ही तेस्टी बनेगी तो चलिए बनाते हैं यहां मैंने पानी को नियुको बोल होने के लिए रख दिया है जब पानी में अच्छी तरह से उबाला जाया है युक्त हैाँ इसमें अच्छी स्टर कर लेंगे इसे पानी में डाल जया हैं और इसे हमें दो मिनट तक बॉयल करना है, जब ये दो मिनट तक अच्छी तरह से बॉयल हो जाए, तो हम फ्लेम को आफ कर देंगे और इसे हम कवर करके दो मिनट के लिए रग देंगे, तो दो मिनट हो गया है, तो मैंने फ्लेम को आफ कर दिया है, तो इसे हम कवर कर देते है दो मिनट के बाद हम कवर हटाएंगे, अब हम इसे अच्छी तरह से स्ट्रेंड करके प्याज और सोया बिन के चंग्स को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं, अभी ये काफी गरम है, तो इसे हम थोड़ा ठंडा होने देंगे, यहां मैंने प्याज को अलग कर लिया है, अब सोया चंग्स में हम थोड़ा पानी डालेंगे, और इसे हम अच्छी तरह से वाश कर लेंगे, और इसका सारा पानी हम अच्छी तरह से निचोड कर निकाल लेंगे, कि यहां एक ग्रैंडिंग जार में मैंने प्याज जो हमने बॉइल किया था, उसे डाल देंगे, और साथी यहां मैंने तीन का लिए लशन की लिए है, और एक छोटा अद्रग का तुकड़ा है, एक मिलियम साइज का टमाटर है उसे भी डाल देंगी, और एक हरी मिच को मैंने काट के डाल दिया है इसे अची तरह से हमें ग्राइंड कर लेना है यहां मैंने कढ़ाई में 1 टीस्पून सरसो का तेल डाला है और इसमें एक तेजपत्ता डाल दिया है यह अची तरह से गरम हो जाए तो इसमें हम आलू डालेंगे यहां मैंने तीन मीटियम साइज के आलू को बॉयल करके लिया है इस तरह से चोटे चोटे पीसे में काट लिया है तब हम इसमें आलू डाल देंगे और इसे हमें लगभग दो मिनट तक फ्राइ करना है जब तक कि आलू में एक थोड़ा सा ब्राउन कलर ना आ जाए फ्लेम मी तरह बॉयली हम दोर से वात्ति हम थोड़ा सा इसमें हल्दी का पाउडर भी डालेंगी मिकस कर लेगे अब हमने जो सोया चंग्स को बॉयल करके रखा था उसे भी इसमें डाल देंगे और इसे भी हम आलू के साथ थोड़ा फ्राइ कर लेंगे तो चंग्स में भी जो है एक अच्छा सा ब्राउन कलर आ जाएगा इस तरह से आलू और सोया चंग्स को हम जब थोड़ा फ्राइ करके डालते हैं तो सबजी का टेस्ट काफी बढ़ जाता है तो बस इसे हमें इतना ही फ्राइ करना है तो अब हम इसे निकाल लेते हैं अब उसी कड़ाई में मैंने वन टेबल स्पून ऑईल डाला है उसमें हाफ टी स्पून गोटा जीरा डालेंगे और यहां मैंने दो चुटकी हींग डाली है जब जीरा अची दरा से क्रेकल हो जय है तो इसमें हम पीसा हुआ मसाला डालेंगे और मीडियम फलेम में इसे हमें कुक करना है तो फलेम को मैंने मीडियम कर दिया है itर अची तरह से मिच्ण करतेवे लगभग 2 मिनट तक कुक करना है अब इसमें स्वादानुसा नमक डाल देंगे, नमक हमने अपने आलू में भी डाला था, तो सवधानी से डाले हाफ टीजपून हल्दी पाउडर डाल देंगे, यह मसाले भूनने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, क्योंकि हमने प्याज को बोईल करके लिया था, तो यह सबजी बहुत ही कम तेल में और बहुत ही जल्दी बनकर तयार हो जाती है, तो अब हम इसमें कुछ सू अब हम इसमें हाफ टीजपून काश्मीरी लाल मिच डालेंगे, और मैंने यहाँ वन पोर टीजपून लाल मिच का पाउडर डाला है, मिर्च आप अपने ठेस के अकॉर्डिंग कमिया ज्यादा डाल सकते हैं, अची तरह से मिक्स कर लेंगे, फ्लेम लो टू मीडियम ही हाथों से मसल के डालें, अची तरह से मिक्स कर लेंगे, मसाले अची तरह से भून चुकी है, तो अब हम इसमें अपने अलू और सोया चंक्स को डाल देंगे, और इसे अची तरह से मिक्स कर लेना है, अलू और सोया चंक्स डाल के लिए और भून लेंगे, ताकि मसाले अच अछ sarc Dareپ unter ऊपकी मेह टाले मतले थोड़ा dhannaya path level का लिए आह से अछी तरह से मिक्स कर ले आपनी अलो पानी डालें यहाम इने culp comparing the आपको जितनीلة दाल सकते है और आपनी एक ह Musik कर दिया है थाहिसमें एक अच्छा सा बॉल आजा स Duck तो आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उतनी ग्रेवी रख सकते हैं यहां मैंने तेज पत्ता को आप निकाल दिया है क्योंकि इसका फ्लेवर जो है वो ग्रेवी में आ चुका है अब हम इसे अची तरह से एक बार मिक्स कर लेते हैं अब हम इसमें 140 पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे और इसे अची तरह से मिक्स कर लेंगे तो बस हमारी सबजी बनकर बिल्कुल तैयार है तो हम इस स्टेज पर फ्लेम को आफ कर देंगे और इसे हम कवर करके दो मिनट के लिए रखतेंगे तो देखिए हमारी सबजी का कलर कितना अच्छा आया है और बहुत ही कम तेल में और बहुत ही जल्दी बहुत ही टेस्टी सबजी बनकर तयार हो जाती है तो आप इसे इस तरह से एक बार जरूर ट्राइ कीजिए तो चलिए इसे हम सर्व करते हैं आप इसे रोटी चावल किसी के साथ भी इंजोई कर सकते हैं आपको ये रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट करके मुझे जरूर बताएं आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत मैंने रखता है अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें फिर मिलूंगी एक ने रेसिपी के साथ तिल देन गुडबाई टेक केर